Hello friends, welcome to Mansi's kitchen. आज हम बनाएंगे dark chocolate. Chocolate को आप इजीली market से ख़रीद के भी ला सकते हैं, लेकिन घर पे भी इसे बनाना बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए सिर्फ हमें फोर Ingredients चाहिए और बहुत easily आप इसे बना के अपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। आज हम इसको coconut oil के साथ तैयार करेंगे। Chocolate को वैसे हम cocoa butter के साथ बनाते हैं, लेकिन cocoa butter market में easily अवेलेबल नहीं होता है, तो हम इसको एडिबल coconut oil के साथ तैयार करेंगे, जिसकी वजह से इसके टेस्ट में थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। आप चाहें तो इसे बटर के साथ भी बना सकते हैं। बटर के साथ बनाने के लिए आपको डबल बॉयलर मेथड यूज़ करना होगा, क्योंकि बटर अगर हम डायरेक्टली पैन में डालते हैं तो वो एकदम से उड़ जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में लेंगे one fourth cup edible coconut oil. Oil को हमें बहुत तेज़ गर्म नहीं करना है, बस हल्का गुनगुना हो जाए उतना ही गर्म करना है। इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप ही पाउडर्ड शुगर। दोनों की क्वांटिटी हमने बराबर रखी है। यहाँ मैं एक बात आपको कहना चाहूँगी, शुगर आपकी बहुत बारीक पिसी हुई होनी चाहिए, इसमें कोई भी दाना नहीं होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो आप शुगर को अच्छी तरह से छान के डालें और इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे one four teaspoon vanilla essence. आज हम यहाँ पे dark chocolate बना रहे हैं। dark chocolate का टेस्ट थोड़ा बिटर होता है और लोग उसे ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते हैं। अगर आप milk chocolate बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अब हम यहाँ पे वन फोर्थ कप ही cocoa powder लेंगे। हमने तीनों की क्वांटिटी बराबर रखी है, तो आप ऐसे में क्या कर सकते हैं, टू टेबल स्पून इसमें milk पाउडर ऐड कर दें और two tablespoon cocoa powder की क्वांटिटी आप कम कर दें। सपोज आप one fourth cup cocoa powder लेंगे तो उसमें से टू टेबल स्पून कम डालें और उसकी जगह two tablespoon milk powder आप ऐड कर दें, तो वो आपकी milk chocolate बन जाएगी और इसमें स्वीटनेस भी बढ़ जाएगी। अब हमने one fourth cup cocoa powder लिया है, इसको हम छान के लेंगे क्योंकि हमें कोई भी लम्स नहीं चाहिए। जैसे ही cocoa powder हम इसमें मिक्स करेंगे, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और तब हम cocoa powder इसमें मिक्स करेंगे। One fourth cup cocoa powder हमने लिया है। आप इसमें अगर two tablespoon milk powder add कर देते हैं और two tablespoon cocoa powder की क्वांटिटी कम कर देते हैं तो वो milk chocolate बन जाएगी। फ्लेम हमने ऑफ कर दी है। इसको हम ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे, नहीं तो एकदम लम्स आ जाएंगे। बहुत हल्के हाथ से बस एक बार मिक्स करना है आपको और फ्लेम को ऑफ कर देना है। Chocolate को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ये प्लेट ली है जिसमें हम इस मिक्सचर को डालेंगे। Chocolate को सेट करने के लिए market में सिलिकॉन मोल्ड्स आते हैं, लेकिन वो हर घर में easily अवेलेबल नहीं होते हैं, तो इसलिए हम उन्हीं सब चीज़ों से काम चलाएंगे जो घर में easily अवेलेबल होती हैं। लेकिन अगर आपको पर्टिकुलर chocolate की ही शेप चाहिए तो आपको वो मोल्ड्स यूज़ करने होंगे। अच्छी तरह से ये मिक्सचर इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
मिक्सचर हमने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। एक बार अच्छी तरह से इसको टैप कर देते हैं ताकि ये सब तरफ से एकसार हो जाए। अब हम इसको एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। दो घंटे बाद मैंने chocolate को फ्रिज से बाहर निकाला है और ये पूरी तरह से सेट हो गई है, आप देख सकते हैं। अब इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। एक प्लेट लेंगे और इस तरह से इसको फ्लिप करेंगे, थोड़ा सा हाथ से टैप करेंगे। परफेक्ट, वाओ। एक चीज़ मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगी, जब हमने chocolate को इसमें सेट किया था तो मैंने बटर पेपर नहीं लगाया था, जिसकी वजह से मुझे इसे Demould करने में थोड़ी प्रॉब्लम हुई है। मैंने पहले इसे गैस पे थोड़ा सा गर्म किया है नीचे से, उसके बाद मैं इसे Demould कर पाई हूँ। इसलिए जब भी आप इसे सेट करें, जिस भी बर्तन में आप इसको सेट कर रहे हो उसमें पहले बटर पेपर लगा दें, उसके बाद इस मिक्सचर को डाल के आप सेट करें तो आप chocolate को बहुत आसानी से Demould कर पाएंगे। अब एक बार इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, वाओ, परफेक्ट क्रंच है इसमें। ये देखिए, एक बार मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, chocolate में परफेक्ट क्रंच आया है। आप इसे फॉइल पेपर में लपेट के फ्रिज में रख सकते हैं। dark chocolate बनके तैयार है। इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है। आप भी इसे एक बार अपने घर पे ट्राई करें और आपके जो भी एक्सपीरियंस हो वो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके मुझसे पूछ सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए आप मेरी वेबसाइट विजिट करना ना भूलें, W W W dot cook with Mansi dot com. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye bye.